जर्नी मैं आप सभी लोगों से बता देता हूं, ठीक है। जेई की जर्नी हमारी, चलो ठीक है, आप लोग पूछ रहे हैं तो मैं बता देता हूं और बिना मसाले वाली बता देता हूं, ठीक है, ठीक है, बिना मसाले वाली आपको रियलिटी में बता देता हूं, ठीक है। हम जब दस ग्यारहवीं क्लास में थे, इलेवेंथ क्लास में, ठीक है, तो हमें एक आ, एक महिला मित्र पसंद थी, ठीक है, जो हमसे चार साल बड़ी थी, ठीक है, चार प्लस <laughs> अब ये नहीं पता कैसे लिखते, लेकिन ठीक है। तो उनसे बात बात होती थी, ठीक है। कहीं पर ऐसी बातचीत में आ, ये हुआ कि इंजीनियरिंग कॉलेज की बात बात चल रही थी, तो उन्होंने बोला कि आईआईटीज, ठीक है, आईआईटीज अच्छे कॉलेज होते हैं। मैंने कहा होते होंगे, ठीक है। मेरे फादर खुद आईआईटीएन है, ठीक है, लेकिन मेरा कभी भी वैसा इंक्लिनेशन नहीं था। फिर मैंने उनको तीन चार बार ये बात बोलते हुए सुना और मेरे को लगा कि शायद इस चीज को पाने से, ठीक है, लाइफ सेट हो जाएगी, ठीक है। तो इलेवेंथ क्लास में मेरा आ, जो स्कूल था वो अच्छा स्कूल था, तो मैंने कोई कोचिंग नहीं ली, लेकिन मैंने पढ़ाई करनी स्टार्ट करी, ठीक है। बारहवीं का मेरा जो ट्वेल्थ का जो मेरा मेरे दसवीं में जो रिजल्ट था वो उन महिला मित्र को देख के ही पढ़ाई मैंने करी थी, ठीक है। उनका 92.8 का परसेंटाइल परसेंटेज था और मेरा 94% के आसपास आया था, ठीक है। ट्वेल्थ क्लास में उनके 87 हुए थे, मेरे 97 हुए थे, हम बढ़ गए आगे, ठीक है। तो बारहवीं क्लास का जब हमारा रिजल्ट रिजल्ट आया तो मैंने जेई का एग्जाम दिया था। जेई के एग्जाम में, ठीक है, उस समय पहली बार ई एम एल लिस्ट आई थी, एक्सटेंडेड मेरिट लिस्ट, ठीक है, 2009 की बात है। और उस समय मैंने कोचिंग कुछ भी नहीं करा था, कोई ट्यूशन भी नहीं पढ़ता था मैं, जितना मेरे को पढ़ाया गया मैं उतना ही चुपचाप पढ़ता था, काफी सारी चीजें नहीं भी पढ़ी। लेकिन एक्सटेंडेड मेरिट लिस्ट में उस समय जेई के आसपास सात हजार के आसपास आपकी जेई में रैंक आती थी, ठीक है, जेई में रैंक दी जाती थी। और उसके बाद एक एक्सटेंडेड मेरिट लिस्ट थी जिसमें मेरा रैंक आया था I think आठ हजार के आसपास। मतलब अगर देखा जाए all over India AIR rank अगर देखी जाए, अगर मैं इसी के हिसाब से देखूं तो पंद्रह हजार के आसपास के मेरे आस, आ, रैंक थी। और ए आई ट्रिपल ई में उस समय जो जेई मेंस आपका होता है, जेई मेंस में उस समय मेरी आई थी ट्वेंटी टू थाउजेंड रैंक, ठीक है, ट्वेंटी टू थाउजेंड उस समय के आसपास की रैंक थी। मतलब मेरे को मिल जा रहा था जेई मेंस से अच्छा एक कॉलेज, आप उस समय ए आई ट्रिपल ई कहते थे, अच्छा मिल रहा था। फिर मैंने फर्स्ट टाइम डिसाइड किया कि नहीं यार, कॉलेज तो iit वाला ही चाहिए था, ठीक है। तो मैंने वहां पर डिसाइड किया कि ड्रॉप करेंगे। अब मेरे को ये बात नहीं पता थी कि ड्रॉप करते कैसे हैं, हाँ ठीक है, ड्रॉप करते कैसे हैं और कौन सी कोचिंग बेस्ट है। तो उस समय इंटरनेट भी ज्यादा नहीं था, तो मैंने अपने एक फ्रेंड से पूछा, तो उस फ्रेंड ने मेरे को सजेस्ट किया कि कोटा में, ठीक है, कोटा में बंसल क्लासेस करके कोचिंग है और बहुत अच्छी कोचिंग है, वहां पर जाके तुम तैयारी कर सकते हो, ठीक है। मैं आ, क्योंकि मेरा जेई में आ, ये एक्सटेंडेड मेरिट लिस्ट में ये आ गया था, तो मेरे को आ, वो भी मिल गया था, क्या कहते हैं, स्कॉलरशिप मिल गया था। उस समय की जो मेरे को स्कॉलरशिप के बाद फीस जो पड़ी थी, आई थिंक सिक्सटी थाउजेंड, फिफ्टी थाउजेंड या समथिंग सिक्सटी थाउजेंड के आसपास की फीस पड़ी थी, ठीक है। हाँ, छह हजार, साठ हजार के आसपास की मेरी फीस पड़ी थी पूरे एक साल ड्रॉपर की, ठीक है। और मेरे को जो फर्स्ट बैच मिला था that was X nine, dropper में एक्स नाइन बैच मिला था, ठीक है। मेरे को कुछ आइडिया नहीं था कि कोटा में किस तरीके से पढ़ाई की जाती है, कितना होमवर्क होता है, कितना लोड होता है, कितना स्ट्रेस होता है, घर की होम सिकनेस होती है, ठीक है। और दो बजे के आसपास जब भीड़ निकलती है, ठीक है, दो बजे के आसपास जब पूरे लंच के टाइम की भीड़ निकलती है, वो एक अलग स्ट्रेस होता है, ठीक है। और आपकी कोई पर्सनल लाइफ होती नहीं है, आप जाते हो, पढ़ते हो, खाते हो, सोते हो, पढ़ते हो, एक अजीब से लूप में आप हमेशा रहते हो, ठीक है। तो मैंने फर्स्ट टेस्ट दिया और वेक्टर्स और बहुत बेसिक सी चीजें हमें पढ़ाई गई थी, ठीक है। उसमें वेक्टर्स, यूनिट्स एंड डायमेंशन, ये सब सारी चीजें वहां नहीं पढ़ाई जाती। बेसिक मैथ्स में भी सिर्फ वेक्टर्स पढ़ाया जाता है, ग्राफ व्राफ जो आप लोग सोचते हो कि इतना पढ़ाया जाता है, कुछ नहीं पढ़ाया जाता वहां पर, ठीक है। सीधे ड्रॉपर्स में वो सीधे स्टार्ट होता है, वेक्टर्स पढ़ाते हैं और सीधे काइनेमेटिक्स सीधे, ठीक है। तो पढ़ाई स्टार्ट करी मैंने, फर्स्ट दिन से सोच रखा था कि नहीं एक अच्छा सिलेक्शन लेके जाना है यहाँ से, तो मैं केमिस्ट्री पे बहुत ज्यादा एनर्जी लगाता था, फिजिक्स पे भी लगाता था, मैथ्स स्टार्टिंग का जोश था लेकिन धीरे धीरे खत्म होता चला गया। अब जर्नी के बारे में मैं आपको बताता हूं। पहला जब टेस्ट आया तो मेरे को एक्स नाइन, मेरी रैंक ज्यादा अच्छी नहीं थी, तो मेरे को वापस एक्स नाइन बैच ही मिला। बहुत डिमोटिवेटिंग था, सेम बैच में रहने में भी बहुत डिमोटिवेशन लग रहा था, ठीक है। लेकिन मैंने अपनी पढ़ाई नहीं रोकी, मेरे को जितना समझ आता था, जितनी मेरी कैपेसिटी होती थी, मैं घर पे भी ज्यादा नहीं बताता था अपने स्ट्रेस के बारे में, लेकिन जितना मेरे से हो पाता था मैं उतना पढ़ लेता था, ठीक है। मेरे को अगर लग रहा था कि यार मेरे से नहीं हो पा रहा है तो मैं छोड़ देता था, मैं इतना ज्यादा उस टाइप का स्ट्रेस नहीं लेता था, ठीक है, कि बैकलॉग हो गया है या फिर ये हो गया है। मैं ग्रुप स्टडीज पर भी बिलीव नहीं करता था। कई सारे बच्चे वहां पर क्या होते हैं, दोस्त दोस्त बन जाते हैं, कहते भाई चलो ग्रुप स्टडी करेंगे, रात को एक साथ बैठ के करेंगे, और गपियाना ही होता था मोस्ट ऑफ द टाइम. लेकिन मैं ग्रुप स्टडी पर भी बिलीव नहीं करता था। मेरे को लगता था कि यार मैं अपना आराम से बैठूंगा, शांति से बैठूंगा, पढ़ाई करूंगा, कोई दिक्कत नहीं है। पूरा प्रोसेस रहा धीरे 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 धीरे, आप बिलीव नहीं करेंगे, मेरे को एक कहते हैं ना कि एक फेक दुनिया टाइप की बन जाती है iit के बारे में, दिन भर सोचना, ठीक है, क्योंकि उस टाइप से ओवर हाइप कर दिया था कि iit में ये है वो है एंड ऑल सारी चीजें। तो एक्स नाइन में जब टेस्ट वेस्ट होने लगे धीरे धीरे, तो मैं एक्स नाइन के बाद एक्स फाइव में गया, एक्स फाइव के बाद मैं एक्स थ्री में गया। मेरा लास्ट बैच एक्स थ्री पर मेंटेन हो गया था और टेस्ट देते देते आखिरी तक मेरी जो रैंक आ रही थी वो सौ के अंदर आनी स्टार्ट हो गई थी, मतलब it was a good rank. अब कई लोग सोचेंगे सौ के अंदर टॉप रैंक में आने के बाद भी आपका सिलेक्शन में आखिरी लास्ट रैंक क्यों? आखिरी में बच्चा टेस्ट नहीं देता है, बहुत ही कम सिलेक्टेड बच्चे टेस्ट दे रहे थे, सिलेबस फुल फुल सिलेबस के टेस्ट हो रहे थे, तो ऑब्वियस ही बात है कि कम बच्चों में रैंक अच्छी आ जाएगी। लेकिन मेरे को ये बात तब तक नहीं पता थी जब तक मैं घर नहीं आया। मेरे को ऐसा लगता था कि मैं बहुत इंप्रूव कर रहा हूँ, क्योंकि आखिरी में मैं जब टेस्ट देता था, फर्स्ट टेस्ट में मेरी रैंक आई थी चार हजार के आसपास, ठीक है, चार हजार नहीं ढाई हजार, बाईस सौ के आसपास रैंक आई थी। फिर बढ़ते बढ़ते जब मैं टॉप हंड्रेड में आ गया तो मेरे को अपने आप सेल्फ मोटिवेशन, मुझे ऐसा लगता था मैं अच्छे से तैयारी चल रही है मेरी, भले मैंने बहुत सारी चीजें छोड़ रखी है लेकिन अच्छे से तैयारी चल रही है। जेई का जब मैंने वहां पर कोटा में, आप सभी लोगों को शायद नहीं पता होगा कि इतना आसान नहीं है, ठीक है। अपार्ट फ्रॉम स्टडीज बहुत सारी चीजों के अलावा भी आपको चीजों को फेस करना पड़ता है। कोटा में दो तीन बार मेरी लड़ाइयां भी हुई, ठीक है। थोड़ा सा हरियाणा का खून गर्म खून रहता था तो ऐसा लगता था कौन है, ठीक है। दो बार पुलिस केस भी हुए, घर वाले भी आए, बहुत सारी चीजें अपार्ट फ्रॉम that हुई। लेकिन अच्छी बात यह थी कि मैं अपनी पढ़ाई को कभी डिस्टर्ब नहीं होने देता था। अगर मैं लड़ाई भी कर लेता तो मैं घर जाके वापस अपने रूटीन को जरूर फॉलो करता था, मैं पढ़ाई करता था, ठीक है। आखिरी तक आते आते फरवरी में हमारे पास वहां पर सिलेबस खत्म हुआ, मार्च में हम लोग घर आ गए थे। और मार्च में जब मैंने जेई एडवांस का दोबारा पेपर दिया था तो मेरे दो सौ तीस या दो सौ बत्तीस मार्क्स के आसपास, नहीं कुछ इसी की रेंज में ही मेरे मार्क्स आए थे। और मेरे को अच्छा लग रहा था कि मेरी शायद अच्छी रैंक आ जाएगी, ठीक है। हजार के आसपास के रैंक में एक्सपेक्ट कर रहा था, आई पांच हजार के आसपास थी, ठीक है। लकीली एक कॉलेज मिल गया। कॉलेज में मैंने इतना ज्यादा नहीं सोचा कि मेरे को क्या करना है क्या बनना है, ठीक है। मैं बस कॉलेज चला गया उस महिला मित्र के चक्कर में, ठीक है। धनबाद पहुंच गए टैग के चक्कर में, फिर वो महिला मित्र चली गई लाइफ से और फिर हम फंस गए वहां धनबाद में, <laughs> ठीक है। दो साल बहुत डिमोटिवेटेड रहे कि ऐसा लग रहा था कि हमें करना ही नहीं था ये तो, ये तो बस ऐसी ही देखा देखी आ गए, ठीक है, कि हाइप बना रखा था कॉलेज में, ये वो फलाना ठिकाना। किसी तरीके से चीजें संभाल के कॉलेज से बाहर निकले हैं, ठीक है। बहुत गलत संगति भी थी, बहुत सारी चीजें खराब भी थी, लेकिन कॉलेज से पार होने के बाद धीरे धीरे चीजें समझ आनी स्टार्ट हुई कि लाइफ जीने के लिए अब आपके पास ऑप्शन नहीं है, आपको काटना ही है, आपको मेहनत करनी ही है, आपको आगे बढ़ना ही है। और उसके बाद की तो जर्नी मैं आपको कई बार बताया है, ठीक है। जो कोटा वाली जो जर्नी है ना बेटा, दैट वाज वेरी पेनफुल। खाने का बिल्कुल मन नहीं करता था वहां पर, ठीक है। घर की बहुत ज्यादा याद आती थी। आ, फेस्टिवल्स में भी अपने आप को सेक्रीफाइस करना बहुत आ, पेनफुल लगता था। ऐसा लगता था यार कि कहाँ ही फंस गए हैं, क्यों ही पढ़ रहे हैं, ठीक है। ठीक है, मतलब एक अच्छा कॉलेज मिल जाता है इस पढ़ाई से, लेकिन इतना पेन लेके भी क्या इज इट वर्थ इट। और कॉलेज में जाने के बाद पता लगा इतना it was not that worth it, ठीक है, जितना बताया जाता था। जैसे आप लोग सारे आ, आप लोगों ने सुना होगा आईआईटीज के बारे में ना, बहुत सारी अच्छी अच्छी चीजें सुनी होंगी, बहुत डार्क साइड भी होता है उसका, ठीक है। वो अभी आपसे इसलिए शेयर नहीं करेंगे क्योंकि अभी टू बी वेरी ट्रू कि वो मैटर नहीं करता है, क्योंकि आपको ना ही अभी ब्राइट साइड दिख रहा है अभी ना ही डार्क साइड, आपको सिर्फ पढ़ाई दिखनी चाहिए। आपने अगर एक एम बना रखा है कि आपको पढ़ना है तो आप अच्छे से एक बार पढ़ाई करिए, ठीक है। और कॉलेज में जाके आप खुद देख के डिसाइड करिए कि क्या आपके लिए बेहतर है और क्या नहीं है। आप इतने मैच्योर होंगे वो डिसीजन लेने के लिए, ठीक है। लेकिन हाँ, ब्रांच मेरी इंजीनियरिंग फिजिक्स थी, ठीक है, ब्रांच मेरी इंजीनियरिंग फिजिक्स थी। लेकिन मैं आप सभी लोगों को बोलूंगा कि किसी भी चीज को ना जो मार्केट में ओवर हाइप्ड है, जस्ट बिकॉज एक अच्छा पैकेज लग जाता है iit से, तो मिडिल क्लास के फैमिली की जो सोच होती है ना, वो एक कैसे बोलूं मैं आपको, ठीक है। देखो बात क्या है ना, बहुत सारी चीजों पे लोग सवाल उठा सकते हैं आज की डेट में एजुकेशन सिस्टम पर, बट रियलिटी है कि हम मिडिल क्लास फैमिलीज को ना एस्केप करना है उस चीज को। हमें उस दिन भर के स्ट्रेस में कि भाई पैसा नहीं है, सेविंग नहीं है, कल कुछ हो जाएगा, कैसे होगा, खर्चे कैसे, हमें उस चीज से निकलने का एक जरिया चाहिए मिडिल क्लास को। और जब हमें दिखता है ना कि यार पढ़ाई के बाद उस कॉलेज से निकला जा सकता है, तो हम लोग खुद ही पागल होते हैं उस चीज को पाने के लिए, और उसमें हमारे साथ दस चीजें गलत हो जाती है, हम उसको एक्सेप्ट करते हुए चले जाते हैं, ठीक है। मैं बस आप सभी लोगों को ये बोलूंगा कि आप हमेशा ग्रो करेंगे, लेकिन जरूरी नहीं है कि सिर्फ उसी कॉलेज या उसी चीज से आप ग्रो करेंगे। ये श्योरिटी सबके साथ नहीं होती है। कुछ अच्छे बच्चे होते हैं जो ग्रो कर जाते हैं अच्छे कॉलेजेस में जाके, कुछ बेकार कॉलेजेस में जाके भी ग्रो कर जाते हैं। और जिस चीज से आपको एस्केप आउट करना है, ठीक है, आपको पैसे कमाने हैं, ठीक है, जो चीज गलत नहीं है वो आप अच्छे से काम करके भी निकाल सकते हैं, ठीक है, क्लियर। हाँ, तो हम लोगों के साथ दिक्कत यही है, और इसी चीज के चक्कर में, ठीक है, इसी चीज के चक्कर में कई बार हम लोग गलत चीजों को एक्सेप्ट भी कर लेते हैं, ठीक है, भले ही वो स्ट्रेस हो या कोई भी चीज हो, कोई भी चीज हो, just because we want to come out from the middle zone, ठीक है, हमें लगता है कि ये तो बंद करना ही पड़ेगा। बट मैं आपको हमेशा कहता हूं कि आप पढ़ाई करिए इंटरेस्ट के साथ, सब्जेक्ट को प्यार करिए, कुछ नई चीज सीखिए, और ये बाद में जाके धीरे धीरे आपका एटीट्यूड बनाती है लर्निंग का, ठीक है, उस चीज को एंजॉय करिए। आप में से कई सारे बच्चे हो सकता है स्ट्रेस में भी होंगे, ठीक है, और आजकल थोड़ा सा माहौल भी वैसे स्ट्रेस वाला चल ही रहा है, ठीक है। मैं आप सभी लोगों को बोलूंगा कि कभी भी कोई भी गलत थॉट अगर आपके पास आए, आप ये मान लीजिएगा कि वो एक पर्टिकुलर टाइम फ्रेम के लिए है। हो सकता है एक महीना हो, दो महीना हो, हो सकता है एक साल हो, उस जोन से आप जरूर बाहर निकलेंगे, जरूर बाहर निकलेंगे। और जब आप उस जोन से बाहर निकलेंगे तब आपको कितना अच्छा लगेगा ये याद करके कि आपने कोई अपने लिए या किसी के लिए भी गलत स्टेप नहीं लिया, क्योंकि कभी भी टाइम परमानेंट नहीं होता है, ठीक है। तो अगर आपके गलत थॉट्स भी आते हैं बेटा, बस आप पढ़ते चलिए, ज्यादा ओवर एक्सपेक्टेशन अपने से मत करिए। एक्सपेक्टेशन होना जरूरी है, कॉन्फिडेंस होना जरूरी है, एम होना लाइफ में जरूरी है, लेकिन अपने इस छोटी सी एज पर अपने आप को इतना स्ट्रेस आउट मत करिए। जो मार्केट में IITs और अच्छे कॉलेजेस के लिए बात बोली जाती है वो है, अच्छी बात है, लेकिन कुछ चीजें सही भी नहीं है, ठीक है, और वो हम लोगों को ठीक भी नहीं करनी, हमें तो बस पता है कि है नहीं है, ठीक है। आप उसको ओवर ग्लोरीफाइड करके अपने लाइफ के डिसीजन मत लीजिए। आप एक अच्छे कॉलेज से पढ़ना चाहते हैं, बहुत अच्छी चीज है, बहुत अच्छी चीज है, just enjoy your studies, clear? Yes. हाँ, रैगिंग बहुत होती थी, अब नहीं होती है, और अब बोल भी नहीं सकते कि रैगिंग होती है। <laughs> आजकल बहुत ज्ञानी लोग हैं भाई, ए देखो ये रैगिंग को वो कर रहा है, ठीक है। एक मैंने आप ही लोगों के क्लास में वो कहानी बताई थी ना, जिसमें हमें अंग्रेजी नहीं आती थी और चार पांच लोगों को, एक उसमें रेड, रेड्डी था जिसको अंग्रेजी आती थी, उसको फंसा दिया था। उसमें एक ज्ञानी है बाबा आ गए थे, हाँ, उसमें ज्ञानी बाबा आ गए थे, वो कह रहे थे कि ये प्रोफेसर्स की धमकी को एक्सेप्ट कर लिया इन लोगों ने, ये कर। अरे भाई जब तुम जब बनोगे ना स्टूडेंट किसी प्रोफेसर के सामने, तुम्हें फर्क नहीं पड़े, तुम्हें बस ये हमें पास कर दो, हमें इस कॉलेज से बाहर निकाल दो। <laughs> ठीक है, वो चाहे जो भी होगा, वही ना मिडिल क्लास अभी बता रहे थे, हमें बस चाहिए होता है डिग्री और जॉब, ठीक है, उसमें हम लोग कितना गलत सह लेते हैं, समझ लेते हैं, हमें कोई फर्क नहीं पड़ता, ठीक है। तो बहुत सारे ज्ञानी लोग हैं, रैगिंग बिल्कुल नहीं होता, ठीक है, हम बता रहे हैं we are totally against it. <laughs> हाँ, मेरे को एक बच्चे का फोन आया, मैसेज आया था कि सर आ, उसका सिलेक्शन हुआ था तो धनबाद में ही अभी, कह रहा है सर आपके कॉलेज का ही मैं जूनियर हूँ, इसी साल सिलेक्शन हुआ, आप ही से पढ़ा है, ठीक है, बिल्कुल मन नहीं लग रहा है। <laughs> मैंने अभी उसको कोई रिप्लाई नहीं करा, मैंने कहा कि मैं अगर बोल दूंगा कि हाँ मन नहीं लगेगा तो और उसका मन नहीं लगेगा, क्योंकि थोड़ा सा टाइम के बाद ना, एक दो महीने बाद वो आवारा बनेगा भी, ठीक है, और फिर आवारा के बाद उसकी पीएचडी बन जाएगी, फर्स्ट ईयर में पीएचडी ले लेगा, फिर अपने आप वो सेट हो जाएगा, वो पांच छह को और आवारा बनाएगा तो अपने आप सेट हो जाएगा। स्टार्टिंग में हमें भी बेकार लगता था, ठीक है, यस। हाँ, आ, कोटा में जब मैं था तो मैं सिर्फ दो टीचर्स का नाम जानता था, ठीक है, ये गलत बात है, ठीक है, बहुत सारे ज्ञानी लोग आएंगे, ये देखो, इसीलिए तो ये लाइफ में ज्यादा आगे नहीं बढ़ पाए। <laughs> मेरे को सिर्फ अपने दो <coughs> सिर्फ दो टीचर्स का नाम याद है, तीन टीचर्स, बहुत सारे टीचर्स से पढ़ा हूं मैं, ठीक है, सिर्फ तीन टीचर्स का नाम याद है, ठीक है, आज तक। क्लियर? हाँ, यस, हाँ, चलिए भाई अब स्टार्ट किया जाए। आपको बहुत सारी टीचर्स डे पे कहानियां बता दी हैं, ठीक है, हाँ, बहुत सारी कहानियां आप सभी लोगों को मैंने बता दी हैं। अब इसमें भी गाने लोग आते हैं, 40 minutes totally wasted, half an hour totally wasted. <laughs> ए प्रभु, कहां से भेजे ऐसे लोगों को, ठीक है। आज की कहानी का दिन था क्योंकि आज टीचर्स डे है, तो आज आपको बता दिए हम थोड़ा सा। यस, हाँ, क्लियर। नहीं, मैं आशीष सर से नहीं मिला हूं भाई, मैं आ, मैं जब स्टूडेंट था तो मैं नहीं मिला था आशीष सर से, ठीक है। आ, मैं सोनल राजोरा सर को आ, आ, से पढ़ा था ऑर्गेनिक, ठीक है, और मेरा सिलेक्शन का जो सबसे बड़ा क्रेडिट है वो उन्हीं को ही जाता है, क्योंकि बहुत अच्छे से उन्होंने चीजों को समझाया, पढ़ाया एंड ऑल। फिर विशाल जोशी सर, इनऑर्गेनिक पढ़ा था मैं उनसे, ठीक है। फिजिकल मैं घूम घूम के पढ़ता था क्योंकि मेरी मैथ्स खराब थी, मेरे को ज्यादा समझ नहीं आता था। फिजिकल मैं बिल्कुल घूम घूम के पढ़ता था, इसलिए घूम घूम के मार्क्स आए जीरो, <laughs> पॉजिटिव नेगेटिव मिला के जीरो हो गए थे, ठीक है। फिजिक्स में मैंने अनुराग मिश्रा सर से आ, अपनी फिजिक्स पढ़ी थी, ठीक है, और उसमें भी थोड़ा सा सेक्शन मैंने आ, उनसे पढ़ा था, और एक एक और सर थे, नाम याद नहीं है मेरे को, उनसे भी थोड़ा सा मैंने फिजिक्स पढ़ा था, ठीक है। हाँ, मैथ्स में मैं बहुत ज्यादा घूमता था, ठीक है, बिल्कुल मस्त घूमते हुए आता था, ठीक है, तो बिल्कुल मस्त घूमते हुए मार्क्स आए जीरो, <laughs> ठीक है। हाँ, तो मैं ज्यादा आ, मैं और ज्यादा लोड भी नहीं लेता था, ठीक है, नहीं आ रहे, नहीं आ रहे मार्क्स, और क्या। यस, देखो यार लाइफ कहीं ना कहीं तो सेट हो ही गई ना, आप लोग भी सेट हो जाओगे।